हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। ये थर्टी फर्स्ट जनवरी से लेकर सिक्स फरवरी तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियाँ होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल।
चलिए Aries, आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं द हर्मिट एंड बर्डन। और देखिए हर्मिट के कार्ड को आप देख पा रहे हैं, एक फिगर ने लाइट अपने हाथ में ली है। और देखिए लाइट हम तभी लेते हैं जब हमारे आसपास अंधेरा होता है, किसी चीज़ को हम देखना चाहते हैं, किसी चीज़ को हम ढूंढना चाहते हैं। और कुछ ऐसी ही एनर्जीज इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे अगेन मैं कहूँगी कि एक सर्च किसी लेवल पे चल रही है, आप किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं या फिर किसी चीज़ को लेकर एक रिसर्च आप करना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को और समझना चाह रहे हैं, आप चीज़ों को और अंडरस्टैंड करना चाह रहे हैं। और इसी वजह से या अदरवाइज़ भी कहीं आप अगेन मैं कहूँगी कि चीज़ों से विड्रॉ करते हुए दिख रहे हैं, बैक सीट लेते हुए दिख रहे हैं, उतना एक्टिवली आप you know अपने प्रोफेशनल फ्रंट की एक्टिविटीज़ में अपने आप को इन्वॉल्व करते हुए या पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं। और देखिए डीपर लेवल के लिए बर्डन का कार्ड बहुत ही क्लियरली मन ही मन किसी चीज़ को लेकर स्ट्रेस, प्रेशर भी फील करने की बात करता है। और देखिए मेरे हिसाब से बर्डन और प्रेशर तभी होता है जब हम चीज़ों को लेकर बहुत फिक्सेटेड हो जाते हैं, रिजिड हो जाते हैं, या फिर मैं कहूँगी कि मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये हमारे ही नेगेटिव थॉट्स की वजह से होता है, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स की वजह से होता है। और देखिए यहाँ पर थोड़ा सा भी अगर आप अपने नेगेटिव थॉट्स को, नेगेटिव बिलीफ सिस्टम्स को क्वेश्चन करते हैं तो इस बर्डन को भी आप ईज आउट कर पाएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे देखिए, जब हमें लगता है कि ये चीज़ तो हमें चाहिए ही चाहिए या फिर ये चीज़ हमारी इस दिन तक ख़त्म हो जानी चाहिए, और जैसे ही हमें ये लगने लगता है कि भाई उस पर्टिकुलर टाइम तक हमारी विश नहीं पूरी होगी, हमारी डिज़ायर नहीं पूरी होगी, तो हम परेशान होते हैं। और यहाँ पे देखिए मैं आपको ये नहीं कह रही हूँ कि आप डिज़ायर ना करें या फिर आप गोल्स ना बनाएं, आप टारगेट ना बनाएं, आप उसके लिए एफर्ट ना करें, आप सब कुछ करें, लेकिन देखिए आउटकम से ज़्यादा अटैच ना हों। और अगर ऐसा आप कर पाएंगे तो इस वीक की एनर्जीज़ को भी स्पेसिफिकली अपने प्रोफेशनल फ्रंट में आप बेटर कर पाएंगे।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड्स हैं the devil and maturity. और देखिए ये दोनों ही कार्ड्स एकदम से कॉन्ट्ररी एनर्जीज़ की बात करते हैं। जहां डेविल का कार्ड प्रेशर की बात करता है, स्ट्रेस की बात करता है, वहीं मैच्योरिटी के कार्ड को अगर आप देख पा रहे हैं तो इस फिगर के माइंड में या फिर बॉडी में ही फ्लावर्स हैं। और देखिए फ्लावर्स कहीं ब्यूटीफुल एनर्जीज़ को ही रिप्रेजेंट करते हैं और इस फिगर के माइंड के आसपास लाइट भी है, रोशनी भी है। और डेविल में अगर आप देखें तो बैकग्राउंड में अंधेरा है। तो देखिए दोनों कार्ड्स को कंबाइन करें तो सरफेस लेवल पे हो सकता है कि कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजह से एक प्रेशर है, एक बर्डन है, और हो सकता है कि या तो आपके आसपास के लोग थोड़े से कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग हो रहे हैं या फिर सरफेस लेवल के लिए Aries आप ही थोड़े से कंट्रोलिंग डोमिनेटिंग किसी चीज़ के लिए हो रहे हैं, पॉजेसिव हो रहे हैं, ऑब्सेसिव हो रहे हैं। लेकिन जो भी सरफेस लेवल पे हो रहा है, मन ही मन के लिए मैच्योरिटी का कार्ड कहता है कि आप बहुत ही मैच्योरिटी के साथ, बहुत ही you know understanding के साथ हर चीज़ को डील कर रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि सरफेस लेवल पे पर्सनल फ्रंट में ज़रूर कुछ इश्यूज़, कुछ मसले हैं, लेकिन मन ही मन आप किसी भी चीज़ से बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट नहीं हो रहे हैं या फिर कोई भी चीज़ आपको परेशान नहीं कर पा रही है। और देखिए बहुत सारे Aries मुझे मैच्योरिटी वाले कार्ड की एनर्जीज़ में दिख रहे हैं, जो नहीं हैं उनके लिए मैसेज है कि अगेन आपने बहुत ही मैच्योरिटी के साथ, पॉजिटिविटी के साथ हर चीज़ को डील करना है। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए डेजर्ट प्लेस का कार्ड है। और देखिए डेजर्ट भी कहीं एक अकेलेपन की बात करता है। एंड यस देखिए हर्मिट का कार्ड भी कहता है कि या तो एक अकेलापन आप चाह रहे हैं या फिर एक अकेलापन आप महसूस कर रहे हैं। और देखिए डेजर्ट पैसेज का मैसेज आप लोगों के लिए है, trust is a divine plan. तो देखिए जब हमारे हिसाब से चीज़ें नहीं हो रही होती हैं, जाहिर सी बात है हम परेशान होते हैं। और आपके लिए यहाँ पे डेविल एंड बर्डन के कार्ड्स कह रहे हैं कि छोटे-मोटे इश्यूज, मसले इस वीक दोनों ही फ्रंट्स में किसी लेवल पे रह रहे हैं। और फिर से मैं कहूँगी कि डेजर्ट पैसेज का कार्ड कहता है कि आप बिल्कुल भी परेशान ना हों, जो भी इस वीक हो रहा है वो डिवाइन की मर्ज़ी से हो रहा है और कहीं वो चीज़ें आपको आपके गोल, आपके मकसद के पास लेकर जा रही हैं, आप इस वीक नहीं देख पा रहे हैं, लेकिन अगर आप डिवाइन को ट्रस्ट करेंगे तो आगे जाके आप पाएंगे कि जो भी हुआ वो बहुत अच्छे के लिए ही हुआ और आपके मकसद, आपके गोल के साथ सभी चीज़ें अलाइन थीं और आपको उसी तरफ लेकर भी जा रही थीं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से blue, indigo, navy blue colours इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकते हैं। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।